है बच्चों, आज S7 को हिंदी में एक कहानी पढ़ाने जा रहा हूं और इस कहानी का सिर्शक है, मौरिसस चूटा सा हिंदुस्तान मौरिसस एक अलग सा देश है, किंतु वो एक चूटा सा हिंदुस्तान बना हुगा है और इसके लेखक है, रामधार्यू सिंग दिनकर, जिनका जन्द 23 सिकंबर 1908 इसमी को हुआ, आप जानना चाहें कि कहां हुआ इनका जन्द तो जिनकर जी का जन्द बिहार के बेगु सरार चिलाके सिमर्या गाउं में हुआ, सिमर्या गाउं में हुआ, ये भी फेमस अस्थान है, याद रखेगा, सिमर्या और सिमराही, ये दोनों अलग-अलग जगे हैं, सिमराही पर भी एक फिल्म बना था, ये यहां पर हम लोग सिमर्या की बात कर रहा हैं, सिमर्या जान की बात कर रहा हैं, और दिनकर जी की कई प्रमुख रचनाएं भी थी नहीं हैं, अगर ताबित ही बात करें, तो उनके काव्यों में रश्मी रथी और सरसुराल की प्रतिक्षा प्रहुख हैं, अगर गद्य की बात करें, तो गद्य में चेतन का शिरा, विबाद की मुशिवतें, जैसे गद्य प्रचलित हैं, आप यह भी जाने का प्यास करें, कि हिंदी साहित के इतिहास में इनका प्रमुख अस्थान रहा है, यह लेखक भी थे, कभी भी थे, और निवन्देकार भी है, आतिहासिक पात्रों एवं घटनाओं को अपनी प्रखर लेखनी के माध्यम से एक नया आयाम दिया इनोंने, और जैसे प्रमुख रजनाओं का प्रस्न है, और हमने इसके बारे में आपको बता है, आपको कई प्रस्कारों से नमसा गया, सम्मानिक किया गया, आपने कदम भूशन प्रस्कार प्रात्किया हुआ है, आपने शाहित अधाधी प्रस्कार भी प्रात्किया, और आपने भारतियर यार्वीच प्रस्कार से भी सम्मानिक हुए, हमारे पार्टिक उस्तक में मौरिसस की बात आती है और मौरिसस जासा की हमने इसके शिर्सक नहीं बतलाया तिछूटा सा हिंदुस्तार में हम भार्तियों की एक खास विश्रिस्ता है और विश्रिस्ता ये है कि हम जहां भी कहीं जाकर रह बस जाते हैं वहाँ पर अपनी सब्यता और समस्कृति की हमें छाप शोर जाते हैं मौरिसस एक ऐसा देश है जिसे भार्तियों में दूसरा हिंदुस्तान ही बना डागा उस खोटे से हिंदुस्तान के मनोरम रेखा चित्र को यदि अन्वर कीजिए तो आपको लगेगा कि आप वहाँ भी हिंदुस्तानी है और वो जगह जहां पर आप खड़े हुए वो एक हिंदुस्तान कि हिंदुस्तान का मौरिशस में 67 परसेंट व्यक्ति भारती ही है और विसेस्टर बिहार और यूपी के इसलिए तुमकी भासाएं भी भारती भासा वाली भासा ही है तो जिसका मौरिशस के बारे में मैं भाब कर रहा हूं कि इसका कोई भी हिस्सा कोई भी भाब सम्हितर से पंगर मिल से ज़ादा दूर नहीं है मालिशस वादेश है जिसकी राज़ानी कोट फिलूई की गलियों के नाम भी कलकत्ता मद्रास हैद्राबाद बंबई इत्यावी हैं वहां की गलियों के भी नाम है और जिसके एक पूरे मुहले का नाम काशी है मालिशस वादेश है जहां बनारस भी है बोखुल भी है और ब्रह्म अस्थान भी वहां पर हैं लकाली का मतलब यह यह है कि यहां पर कि स्वारों के नाम वहां भी है कि रिकत नम बशार है कि वह दिलिए 15 जुलाई को बंबै से यानि मुंबै से 16 जुलाई को और नैरोभी से 17 जुलाई को मौर्शक के लिए रवाना हुआ इधर से जाते समय नैयोगी में उन्हें लगा तो नैयोगी में उन्होंने एक रात और दो दिन बिताई एक रात और दो दिन ठारने का उपका मिला अते मन में यह लोग जा गया कि मौरिस्टस के भारतियों और अफ्रिक्यों से मिलने से पहले उन्हें अफ्रिका के सेरों से मुलाकात कर रहनी चाहिए पीचलो भड़ कहा अपर की सेर भी देख लें विमान दूसरे दिन साम को मिलने वाला था इसलिए वे जिस दिन नैरावी पहुँचे उसी दिन उच्चायुक्त की उच्चायुक्त स्रीभाटिया के साथ निस्टनल पार्प में घूमने निकल गए नैरावी का निस्काल पा पेड़ बहुं कम है लेकिन जंगल में सरवत्रड अच्छी सड़के विची हुई है और परेटकों की गारियां उपर दौरती रहती है दौरती रहती है हमारी गारी को भी काफी दिर तक दौरना पड़ा हमारी से अभी प्राल यहां लेखा की गारी की बात है उनको भी दौरन कि तो नहीं दूरी तैकरने के बात या हम लोग इस प्रकार का सकते हैं कि दसवीश मील के भीतर हर सरक छान लेने के बात हम उस जगा पर जा पहुँचे जहां शे उस भी आराम कर रहे तो सेथ ये आराम का भी अस्थल है वहाँ पर वे आराम कर रहे थे और वहाँ पर जो कभी नहीं भूला जा सकता है कुछ सापाट से कुछ लेटे हुए थे कुछ सोय हुए थे उन्हें घेल करके आठ-दस मोट्रे खड़ी थी उन्हें को घेल कर लेकिन शेद कुछ इस प्रकार था जैसे वो इनकी तरफ ध्याद भी नहीं दे रहा कुछ देखी में ही देख रहा है तो रायर किश्टे को या जाने की कोई इक्षा नहीं थी कि हमें देखने आने वाले ये सैलामी लोग ये कौन-कौन लोग है, कौन नहीं है, कैसे है, नहीं है मोट्रों में सिसे चढ़ा कर उनके भीतर बैठे लोगों की ओड शेरों ने दृष्टी पाद करना भी जरूरी नहीं समझा तो हम लोग वहाँ आदा गंटा ठारे होंगे यानि लेखक वहाँ आदा गंटा ठारे और इस बीच एक से उठा जबवाई ली दूसरे ने देखो ताना मगर इन लेखकी ओर किसी भी सेर ने नजर तक नहीं उठाई और इतने में कोई नील भर की दूरी पर कोई नील भर की दूरी पर ही रनका जुम्द दिखाई पड़ा जिसके बीच में एक जिराथ भी अब ये दो जवान सेर उठे और वहां से दूसरी तरफ चल दिये तिक खुड़ा आगी जाकर के अलग जला पर बैठ जाता है लेकिन दूसरा जो है वो घास के बीच में चिता हुआ मोर्चे पर आगी बढ़ता जाता है भी इनों के जुड़ने भाव लिया कि उन पर सेरों की नजर पड़ गई है फिरन भाव लिये कि सेर ने हमें देख लिया है इसलिए अब थोड़ा चौकन्ना हो जाए और इसलिए बहुत चौकन्ना हो करके चल रहे थे भी उसके डाप जुड़ से दिरे दिरेक शूत कर भी दिरन एक तरफ को भाग निकले मदर बागी जो गाफिल थे यहां के जहां के तहां वहां ख़ए रहे तो इक्षा तो यह थी कि यह लोग बेर तक रुखें अब देखें कि आगे का नजारा क्या होता है लेकिन समय जो है वो 6 मज़े से उपर भू रहा था और साथ वह तक न में तो करता नहीं है वो सुर्यास के बाद करता है सुर्यास के बाद सिकार करता है सेरो की खासियत है कि वो सिकार जब जुंड में जांबर हो तो जुंड में नहीं करता वो क्या करता है कम्सोर जांबर को पकड़ता है पीछे जो जांबर छूड जाते हैं लाचार हो जाते ह किस्वा जाते हैं उनको उनका सिकार में करते हैं एक और आशियत हैं से रुखी उनकी सुनीजिए से जब एक जानवर की सिकार कर लेता है और उससे अपना पेड भार जाता है तो बेफजूल का वो दूसरे जानवर का सिकार में करते हैं जब तक कि उसे पुनह भूख की जरूरत नहीं हो, खाने की जरूरत नहीं हो, भूख नहीं लगे, तब तक और दूसरे जानवर का सिधा नहीं तो जो भाग से हुए जुन्ड से पिशड़ जाता है जानवर, उसी को ये अपना सिकार बनाते हैं, अब ये बात समझ में आई कि हीरत भागने को निरापत नहीं समझ कर एक गोले में क्यों खड़े थे, कि अगर कुछ ऐसा समय आया, तो वो वहां से निकार दे हैं, नैरोभी से मारिशस तक लेखत, बियो ऐसी के विमान में उड़े, और वह विमान नैरोभी से चार बज़े साम को उड़ा, और पांच ध हंटे की निरंतर उड़ान के बाद, जब वह मारिशस पहुंचा, तब वहां रात के लभर दस बज़े थे, रात थी, अंधेरा था, पानी बरस रहा था, मगर वैसी इस्विती में भी इनके स्वागत में काफी लोग वहां पर खड़े थे, हवाई अड़े पर स्वागत का स वह भारध हो है, चुकि मारिशस के भारतियों में से, अधी कास तद हार आज इसलिए हंडी का मारिशस में ग्याप पर चाह है, जागातर मारिशस बासी हंडी में ही बोलते हैं, मारिशस की हिन्दी प्रचारणी सवाव जिबित जाकुन संस्था है, मारिशस की राजदानी, एराग भासा अंग्रेजी है लेकिन बोल चाल की भासा क्रियोल है तो क्रियोल के बार मारिसस की यदि कोई दूसरी भासा है तो वो है भोशपूरी भोश्पूरी को इन दूसरी भाचा मामी पढ़ेगी प्राया सभी भारति भोश्पूरी बोलते अग्वा उससे समझ लेते हैं तो यहां तक की भारतियों के परोज में रहने वाले कुछ चीनी लोग भी भोश्पूरी बहुत भी बोल लेते हैं लेकिन मौरिसस की भोष्पूरी साहाबाद या सारण की भोष्पूरी नहीं है वहाँ से थोड़ा अलग है वहाँ के भोष्पूरी में फ्रेंच के बहुत सारे शब्द मिले हुए है और आपको बाज-बाज सब्दों के अर्थ पूछने पड़ेंगे बाज-बाज बाज-बाज का मतलब कोई-कोई किसी-किसी तो किसी-किसी शब्दों के वहाँ पर मतलब भी पूछने पड़ेंगे हिंदी और भोष्पूरी मारिसस निवासी भारतियों को एक सुट्र में बादे है और मारिसस को भारत के साथ बाजने का काम भी कौम कर रही है तो हिंदी ही कर रही है मारिसस में हिंदू संस्कृती की रक्षा का काम तुलसी दास जी का रामायन में किया हुआ है मारिसस में इख की खेती और उसके ब्यासाय को जो सफलता मिली है वह भारतिय वंस के लोगों के कारण ही मिली है इन्होंने ही अपना योगदान में दिया है सारा मारिसस क्रिसी प्रधान द्वीप है क्योंकि चीनी वहां का प्रमुख और एक मात्र उद्योग है मार अपने बैठे बैठे हम यह सबज नहीं पाते कि भारतिय संस्कृति की तमी प्राणवती और चिरायू है मारिसस जागर हम अपने संस्कृति की प्राणवत्ता का ज्यान आसानी से प्राणवत द्वीप है मन्जूर किया लेकिन प्रलोग हम के चुकडे को सरना उचित नहीं समझा उसे चुकडा गिया वे अपने धान पर डटे रहे और जिस द्वीब में परिस्थीतियों में उन्हें भेज दिया था उस द्वीब कोड़ों ने चोटा सा हिंदुस्तान में तब्दीद कर दिया यह ऐसी सफलता की बात है जिस पर सभी भातियों को गर्भ होना चाहिए मौश्थस में आप देखेगे तक्रीबन प्रतेख ग्राउम में शिवालय होता है प्रतेख प्रभुख ग्राम में हिंदु तुल्सी कित्रामायन का पाठ होता है धूल और धांज पर वे घायम करते हैं मौश्थस के मंदियों और सिवालयों को इन्होंने अत्यंत स्वक्ष और सुरम में पाया बेलकुल नीच और प्रीन जितना स्वक्ष वे मौश्थस में दिखाई देते हैं हम भारत में भी अपने मंदियों और सिवास्थलों को उतना स्वक्ष और सुरम में बनाने का फ्रेदु परें वहां का परितलावी हिंदु का एकांदे भटी के कारण पुनिधान हो उठा है जैसे यहां लोग बोर्डब देवधर की तिर्च यात्रा करते हैं कावर लेकर तुलतान गर में जल चढ़ाते हैं जल लेते हैं और देवधर में जाकर बाबा भुले को जल चढ़ाते हैं उसी प्रकार माविस असमें भी परितलाव में ये लोग सफेज वस्त्र में एकठा होकर भी भाड़ के साथ जाते हैं और वहाँ पर जल लेकरके मंदिरों में याने शिवरात्री के समय की बात है ये कावर लिये जुरूस पनाकत परितलाव पर आते हैं और परितलाव का जल भर करके वहां से वो कहां जाते हैं भगवां के मंदिर में जाते हैं और अपने अपने गाओं के सिवाले शिवाजी को चुढ़ा कर अपने घरों में परवेश करते हैं ये सारे काम उवे बड़े ही भक्ती भावना से और परितता के साथ करते हैं अपने दर्म के लोग बहुते हैं आपने वहां पर जुचते हैं और देखे हैं तो आपने जाना कि मॉरिसस एक छोटा हिंदुस्ताम बना हुआ है अब आपको मैं होंबग दे रहा हूँ तो होंबग के तो पर हमने आपको पेस नंबर पंचाने च्यांदे के दो ती और चाहतु अपनी कॉपीपस बनानी है